ओके, देखो नेबर टेबल था हमारा, ठीक है। अब नेबर टेबल में क्या होता है कि जैसे मेरा यहाँ देखो ये router वन है, ठीक है, ये router टू है, ओके। अब router वन है, router टू है, अब ये क्या करेगा कि ये कनेक्टेड है, ठीक है। मैंने क्या किया, router वन पे जाके ospf मैंने ओपन कर दिया। जब ospf मैंने ओपन कर दिया, यहाँ पे कॉन्फ़िगर कर दिया, तो ये क्या करेगा, अपना हेलो मैसेज भेजेगा इसको, ठीक है। हेलो मैसेज ये भेजेगा, ये इसको हेलो मैसेज भेजेगा। इसके पास कॉन्फ़िगर नहीं है हेलो मैसेज, तो ये इसका रिप्लाई नहीं देगा। इसको ये चेक करेगा, यार हेलो मैसेज, हेलो मैसेज में इंफॉर्मेशन जाएगी, ठीक है, वो इन्फॉर्मेशन जाएगी, ये चेक करेगा मेरे पास तो ये इन्फॉर्मेशन आ रही है, ये जो नेबर है वो मैं, मैं नहीं हूँ, तो ये क्या करेगा उसको डिस्कार्ड कर देगा और कुछ भी इसको इन्फॉर्मेशन नहीं भेजेगा, ठीक है। लेकिन ये अभी डाउन है, जैसे ये अप आएगा ये भी अपना हेलो मैसेज चेक करेगा, ठीक है, हेलो मैसेज चेक करेगा। हेलो मैसेज में बताता हूँ हेलो मैसेज में क्या क्या इन्फॉर्मेशन जाती है, ठीक है। हेलो मैसेज में इंफॉर्मेशन जाएगी, यहाँ पे हेलो, हेलो मैसेज आता है, ठीक है, हेलो पैकेट बोल लो या मैसेज बोल लो, ठीक है, ये हेलो मैसेज आएगा। तो हेलो मैसेज में जाता है क्या क्या इंफॉर्मेशन जाती है। पहला यहाँ पे जाता है process ID, okay, process ID, okay, process ID, then area ID, area ID, router ID, ये आईडी है, ठीक है, router आईडी। उसके बाद से सबनेट मास्क, ठीक है, सबनेट मास्क की इंफॉर्मेशन जाती है, ठीक है, D R B, B D R, ठीक है, एड्रेस अगर है तो वो भी जाएगा, ठीक है, ऑथेंटिकेशन जाता है, ठीक है, ऑथेंटिकेशन जाता है, ठीक है, ऑथेंटिकेशन जाता है। उसके बाद से क्या जाता है, टाइमर। इतनी इंफॉर्मेशन जाती है हेलो मैसेज के अंदर, ठीक है, वो हेलो मैसेज के अंदर मैच करता है कि क्या क्या इंफॉर्मेशन आ रही है, ठीक है, subnet mask, D R V D R, ये सारी इंफॉर्मेशन जाती है। अब सपोज प्रोसेस आईडी मान लो वन ले लिया मैंने, ठीक है, एरिया आईडी मैंने बताया था जीरो जीरो, एरिया आईडी जो होता है, ओके, एरिया आईडी जाएगा, ठीक है, router आईडी जाएगा, सबनेट मास्क जाएगा, डी आर वी डी आर, तो ये मैसेज जाता है इसके पास। तो इतने मैसेज हेलो मैसेज के अंदर हमारे पास इतने इन्फॉर्मेशन होते हैं, ठीक है। ये इन्फॉर्मेशन जाती है router टू के पास, ये router टू चेक करेगा कि इसका प्रोसेस आईडी क्या है, एरिया आईडी क्या है, router आईडी क्या है, ठीक है, ये सारा मैच करेगा। मैच करने के बाद से ये अपना हेलो मैसेज इसको भेजेगा। जब एक दूसरे को हेलो मैसेज मिल जाएगा, ये क्या करेगा, अपना नेबरशिप बना लेगा, ओके, नेबरशिप बना लेगा। जब नेबरशिप इसका बन जाएगा, उसके बाद से इसके पास जितने भी प्रीफिक्स डेटाबेस हैं तब एक दूसरे को ये शेयर करेंगे। तो अब ये नेबरशिप बनाने का मैं बता रहा हूँ कैसे नेबरशिप बनता है, ठीक है। अब इसमें देखो नेबरशिप बनेगा तो ये क्या करेगा, ये क्या करेगा, <clears throat> अपना जो हेलो भेजता है, हेलो हेलो भेजेगा, ये कौन से एड्रेस पर भेजेगा, ये मल्टीकास्ट एड्रेस पर भेजता है, कौन सा, 224.0.0.5 पे। ओके, ये भेजता है, कब भेजता है, जब इसके पास क्या रहेगा, ये हेलो मैसेज भेजेगा, अपना multicast address hello message exchange करेगा विद इन एरिया। क्या, with in area, same area में रहेगा। जैसे मान लो कि ये एरिया, ये क्या है, एरिया जीरो है, तो जीरो एरिया में अपना क्या हेलो मैसेज भेजेगा अपने नेबर को। ओके, हेलो मैसेज एक्सचेंज करेगा। ठीक, अब देखो इसके अंदर राउ ये होता है जैसे कि router आईडी, हर router का एक router आईडी होता है। ठीक है, जैसे कि ये मेरा router है, इस router का एक router आईडी होगा। तो router आईडी सपोज मान लो कि ये कनेक्टेड है तो किसी न किसी इंटरफेस से कनेक्टेड होगा। सपोज मान लो कि फास्ट इथरनेट जीरो स्लैश जीरो है, ये है, तो इसमें router ID can be manually specific. हम router आईडी को कोई भी एक आईडी मैनुअली दे सकते हैं। ठीक है, आईपी एड्रेस कोई भी एक router आईडी दे सकते हैं। इफ नॉट मैनुअली, अगर हम मैनुअली इसको नहीं देते हैं ना, अगर इसको हम मैनुअली नहीं देते हैं तो इस router का जो सबसे हाईएस्ट आईपी एड्रेस होगा, क्या होगा, हाईएस्ट, क्या हाईएस्ट आईपी एड्रेस, वो क्या बन जाएगा, बिकम, वो क्या बन जाएगा, बिकम क्या, router आईडी। ठीक, router आईडी बन जाएगा इसका हाईएस्ट आईडी। अब मान लो कि मेरे पास एक और लिंक ऐसे कनेक्टेड है, वो कनेक्टेड जीरो बाई वन से। ठीक है, इस पे मैंने आईपी दे दिया है, मान लो कि one seventy two dot one sixteen dot twenty एक आईपी दे दिया है इस पे। ठीक है, ये वन डॉट ट्वेंटी। इस router पर मान लो कि मैंने आईपी दे दिया है क्या, one ninety two dot one sixty eight dot one dot twenty five ऐसे दे दिया। अब देखो इसमें से सबसे बड़ा हाईएस्ट आईपी कौन सा है, ये है या ये है? ऑब्वियसली ये 172 है, ये 192 है, तो ये है बड़ा, तो ये क्या बन जाएगा मेरा router आईडी, ये मेरा बन जाएगा router आईडी, राइट। अब देखो, अब router आईडी है, ठीक है। अब मान लो कि मेरे पास क्या है कि एक लूप बैक कॉन्फ़िगर है, loop back, loop back, loop back configure है, तो इसमें होगा क्या कि आईपी एड्रेस भी है और यहाँ पे एक लूप बैक है, मैंने मान लो loop back one dot one dot one dot one slash thirty two का कॉन्फ़िगर कर दिया है। ओके, स्लैश थर्टी टू का मैंने लूप बैक कॉन्फ़िगर कर दिया है। तो मेरा क्या होगा, if not manually specified the highest IP address configure on the loopback interface, ठीक है, लूपबैक इंटरफेस, ठीक, on the router will become a router ID. तो मान लो कि मेरे पास और भी यहाँ पे लूप बैक कॉन्फ़िगर है, एक दो मान लो कि यहाँ पे two dot two dot two dot two dot एक और लूप बैक कॉन्फ़िगर है, तो लूप बैक में जो भी हाईएस्ट आईपी होगा वो मेरा बन जाएगा। अगर मेरे पास, ठीक है, मेरा router आईडी बन जाएगा। अगर मेरे पास लूप बैक नहीं है तो फिजिकल कनेक्टेड लिंक, ये कनेक्टेड लिंक जो है ये फिजिकल कनेक्टेड लिंक है जो कि लाइव है, इन लाइव जो भी कनेक्टेड लिंक है इन दोनों में से जो भी हाईएस्ट रहेगा वो फिर मेरा बनेगा। ठीक है, यहाँ पे डाउट? ओके, तो ये था router आईडी का। ये मैं लिख दूँ router आईडी या ऐसे ही बता दूँ समझ जाओगे? अमन?
सर बता दीजिए।
नहीं वो तो मैं तो बता रहा हूँ, ठीक है, मैं बोलूँ कि लिखूं या ऐसे बता दूँ सम, समझोगे कि उसको लिखूं भी? ठीक है, ओके, हाँ तो ठीक, चलो ठीक है, कोई नहीं, वो मैं चलो उसके बाद से देखो, तो ये हमारा बन गया router आईडी का हो गया।
ऐसे बता भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन लिख देंगे तो ठीक है। लिख।
ठीक है, अब हमारा नेबरशिप पैरामीटर मैंने बता दिया कि हेलो मैसेज मेरे कौन कौन से इंफॉर्मेशन जाते हैं, कौन कौन से रहते हैं। ठीक है, अब इसके बाद से हम आते हैं, जैसे मैंने बताया था क्या कि प्रोसेस आईडी, ठीक है, पहले मैं हेलो मैसेज सपोज मान लो कि मेरे पास, एक सेकेंड, ठीक है, यहाँ देखो, ये देखो OSPF Neighbor-ship Parameter कैसे बनेगा क्या, ठीक है, OSPF Neighbor-ship Parameter, ठीक है, OSPF नेबरशिप का पैरामीटर कैसे बनेगा, मेरे पास मान लो कि ये R1 है, ये R2 है, ठीक है, ये एक दूसरे से कनेक्टेड है, इस पे कोई network चल रहा है one ninety two dot one sixty eight dot one dot zero slash twenty four का network चल रहा है। ठीक है, इस पे एक लूप बैक कॉन्फ़िगर है जो कि loop back two dot two dot two dot two dot slash thirty two है। ठीक है, सेम ऐसा ही क्या इस पे लूप बैक है one dot one dot one dot one slash thirty two का network है। ठीक है, ऐसे है। अब जैसे मान लो कि ये क्या करेगा अपना, जब इस पे मैं OSPF कॉन्फ़िगर करूंगा तो ये अपना एक हेलो मैसेज भेजेगा। ठीक है, क्या भेजेगा, हेलो, ये भी एक हेलो मैसेज भेजेगा इसको।
ओके, हेलो मैसेज भेजेगा। अब देखो हेलो मैसेज के अंदर में इंफॉर्मेशन क्या क्या जाती है, जो मैंने पहले ही बताया था, फिर से एक बार बता देता हूँ क्योंकि ये मेन है। Process ID, okay, area ID, okay, area ID. उसके बाद से क्या आता है, router, okay, router ID, router ID. उसके बाद जाता है क्या, सबनेट मास्क, सबनेट मास्क। उसके बाद जाता है सबनेट मास्क हो गया। उसके बाद जाता है एड्रेस, जैसे कि D R V D R address होता है तो वो जाता है। अगर मल्टीकास्ट एड्रेस है तो वो भी, उसकी भी इंफॉर्मेशन जाएगी, ठीक है। अगर नहीं है ये उस, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि network टाइप, network टाइप भी जाता है इसमें, network, network type, network type में ही आ जाता है D R B D R, non B D R जो भी होता है वो, ठीक है। और इसके बाद से ऑथेंटिकेशन, ऑथेंटिकेशन और होता है टाइमर, ये इंफॉर्मेशन। अब network टाइप में जैसे क्या होता है, मेरे network टाइप में जैसे कि मेरा broadcast, non broadcast है, point to point, multi point two, ये सारे इसमें होते हैं। तो ये मेरे इंफॉर्मेशन जाते हैं, ठीक है, ये इंफॉर्मेशन जाते हैं। सेम इंफॉर्मेशन क्या होगा, इस हेलो के पास भी इंफॉर्मेशन होगा जो इसके पास इस router आईडी पे जो भी कॉन्फ़िगर होगा, ठीक है, इसके पास इंफॉर्मेशन वही होगा। अब देखो प्रोसेस आईडी, प्रोसेस आईडी ये क्या है, प्रोसेस आईडी हमारा ये एक प्रोसेस आईडी होता है। जैसे कि मैं router कॉन्फ़िगर करूंगा ना, ऐसे router ospf, तो एक प्रोसेस आईडी होता है, वो प्रोसेस आईडी हमें यहाँ पे नंबर डालनी पड़ती है। जैसे मान लो वन टू थ्री वन से लेके कुछ इसकी लिमिट होती है, वो मैं अभी कॉन्फ़िगर जब करूंगा तो उसमें मैं देखेंगे कि इसकी लिमिट कितनी होती है, ठीक है। तो प्रोसेस आईडी हमारा जो होता है वो हमारा, ठीक है, विद इन द एरिया होता है, विद इन द एरिया होता है जो प्रोसेस आईडी होता है, ये शुड बी सेम, ठीक है। एरिया आईडी जो होता है, area ID should be also same, ठीक है। जो एरिया आईडी, मान लो कि अगर एक नेबरशिप बनाना है, इससे इससे मेरे को नेबरशिप बनाना है, तो ये दोनों मेरा जो होगा वो किसमें होगा, दोनों होगा सेम एरिया में होना चाहिए। क्या होना चाहिए, एरिया इसका मान लो जीरो ले रहा हूँ तो जीरो में ये भी एरिया जीरो में होगा, ये भी एरिया जीरो में होगा, तो मेरा नेबरशिप बनेगा, ठीक है। router आईडी यूनिक होता है, इसका router आईडी ये हो जाएगा, इस router का आईडी ये हो जाएगा, तो router आईडी मेरा यूनिक होगा। सबनेट मास्क शुड भी दोनों का सेम होना चाहिए। सपोज ये नहीं कि यहाँ पे स्लैश ट्वेंटी फोर का दे रहे हो, यहाँ पे स्लैश ट्वेंटी फाइव का दे रहे हो, नहीं, सबनेट मास्क भी हमारा क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए, ठीक है।
ओके, router आईडी क्या होता है कि each and every router ID, ये router आईडी है, each and every router ID का यूनिक होता है, ठीक है। ओके, यूनिक router आईडी होना चाहिए, सबनेट मास्क भी सेम होना चाहिए, network टाइप भी क्या होना चाहिए, इसका network टाइप अगर ब्रॉडकास्ट वो है, ब्रॉडकास्ट है तो इसका भी ब्रॉडकास्ट होना चाहिए, या पॉइंट टू पॉइंट है तो पॉइंट टू पॉइंट होना चाहिए, पॉइंट टू मल्टीपल है तो पॉइंट टू मल्टीपल होना चाहिए दोनों का। ये भी सुनो, ऑथेंटिकेशन शुड बी सेम होना चाहिए। ऑथेंटिकेशन यानी कि एम टी फाइव, कुछ अगर ऑथेंटिकेशन लगा रहे हो, सपोज कुछ पासवर्ड लगा रहे हो, कुछ भी लगा रहे हो, तो इस router पे पासवर्ड सेम होना चाहिए, इस router पे पासवर्ड भी सेम होना चाहिए, राइट। टाइमर, टाइमर में क्या है, टाइमर में जैसे कि हमारा hello time, dead time, suppose कि टेन है या फोर्टी है, तो यहाँ भी मेरा क्या होना चाहिए, टेन और फोर्टी होना चाहिए। ओके, तो ही जाके ये क्या बनेगा, एक दूसरे का के साथ ये क्या बनेगा, नेबरशिप बनेगा, अदरवाइज नहीं बनेगा नेबरशिप। ओके, ठीक है, ये नेबरशिप के पैरामीटर्स हैं, राइट।
जी।
अब आते हैं इसमें से हमारे पास network टाइप कौन कौन से होते हैं वो मैं बता देता हूँ। क्या network type, network type, network type कौन कौन से होते हैं हमारे पास। पहला network टाइप होता है हमारे पास क्या है, ईथरनेट, ईथरनेट, ठीक है। ईथरनेट को हम क्या कहते हैं, ब्रॉडकास्ट, ब्रॉडकास्ट होता है, ब्रॉडकास्ट, ठीक है। सेकंड होता है हमारा फ्रेम रिले। अगर मैं फ्रेम रिले केबल यूज कर रहा हूँ, ठीक है, क्या यूज कर रहा हूँ, फ्रेम, फ्रेम रिले यूज कर रहा हूँ, ठीक है, फ्रेम रिले, ये वाई है, ओके। तो ये मेरा हो जाएगा नॉन ब्रॉडकास्ट, क्या हो जाएगा, नॉन, नॉन ब्रॉडकास्ट, ठीक है। थर्ड में अगर मैं क्या यूज कर रहा हूँ, सीरियल, सीरियल, तो ये मेरा point to point, point to point. Third virtual, virtual link है, तो ये मेरा हो जाएगा वर्चुअल लिंक, ठीक है। फोर फाइव लूप बैक।
लूप बैक, ओके, मेरे हो गया लूप बैक, ठीक। ये मेरे हो गए network टाइप, राइट, ये मेरे network टाइप है, ठीक है। अब आते हैं स्टेट, इसके स्टेट और हमारे पास जो ospf के पैकेट्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। तो मैं यहाँ पे स्टेट लिखता हूँ, ठीक है, ospf state, ospf state, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके स्टेट कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। ospf स्टेट पहला जो होता है क्या होता है, डाउन, ठीक है। इसके स्टेट होते हैं, फर्स्ट होते हैं डाउन, सेकंड होगा इनिट, थर्ड होगा, थर्ड होगा two way, two way state, okay, fourth होगा स्टार्ट, एक्सचेंज और लोडिंग, फिर होता है फुल। इसके जो होते हैं सात हमारे क्या होते हैं, स्टेट होते हैं, सेवन क्या होते हैं, स्टेट। देखो इसके स्टेट क्या होते हैं कि पहला जो होता है स्टेट डाउन होता है। डाउन का मतलब होता है ये है, ये है डाउन। डाउन का मतलब है कि हमारे दोनों router पे, ओके, ये router वन है, ये router टू है, टू है। इसका मतलब होता है कि indicate that no hello packet have been send. मतलब ये क्या होता है, हेलो पैकेट डाउन का मतलब down state means OSPF is not configure, OSPF इस router पे कॉन्फ़िगर नहीं है, ठीक है, नॉट कॉन्फ़िगर।
will be in down state. इस router पे ospf कॉन्फ़िगर नहीं है, इस router पे भी ospf, सपोज मान लो कि मेरा कि इस router पे कॉन्फ़िगर हमने कर दिया और इस router पे कॉन्फ़िगर नहीं है, तो मेरा क्या है ospf का स्टेट क्या दिखाएगा, जब हम चेक करेंगे शो आईपी नेबरशिप का, तो ospf स्टेट क्या दिखाएगा, जीरो डाउन दिखाएगा। क्या दिखाएगा, डाउन। तो डाउन का मतलब होता है indicate no hello have been heard from the neighbour. मतलब इस पे मान लो कि कॉन्फ़िगर कर दिए ospf, ठीक है, ospf, बट इस पे कॉन्फ़िगर नहीं है, तो ये तो हेलो मैसेज को भेजेगा, बट क्या यहाँ से हेलो मैसेज नहीं आ रहा है, इसका मतलब क्या आ रहा है कि इस तरफ से मुझे कोई भी हेलो मैसेज सुनाई नहीं दे रही है, तो इसका मतलब ये डाउन है, ठीक है, ये डाउन है। ओके, अब देखो कि इनिट, इनिट का मतलब क्या होता है, इनिट का मतलब होता है कि in initial state OSPF is configure, ठीक है, इस पे भी हमने क्या कर दिया, ospf कॉन्फ़िगर कर दिया, इस पे भी हमने क्या कर दिया, ospf कॉन्फ़िगर कर दिया। तो क्या indicate hello packet has been heard from the neighbour, तो इसने भी इसको हेलो पैकेट भेज दिया, इसने भी इसको हेलो पैकेट भेज दिया, ठीक है। तो इसका ये होता है in initiated OSPF is configure both the route, both the router and they are matching their hello parameter. तो एक दूसरे को इसने हेलो मैसेज भेज दिया, इसने क्या भेज दिया, हेलो मैसेज, हेलो मैसेज इसको भेज दिया, इसको भी हेलो मैसेज इसने भेज दिया। तो इनिट का मतलब होता है कि एक दूसरे से हेलो मैसेज मेरे को क्या हो गया, सेंड एंड रिसीव हो गया, ठीक है। इनिट का मतलब होता है सेंड एंड रिसीव, दोनों एक दूसरे को रिसीव हो गया, दोनों का router का हेलो मैसेज। ओके, थर्ड में आ जाता है टू वे, टू वे, ठीक है, टू वे स्टेट। अब टू वे स्टेट में क्या होता है कि यहाँ पर in parameter both the in hello parameter both matches it will come into two way state, ठीक है, टू वे स्टेट में आ जाता है। तो इसमें देखो क्या लिखा, इसमें indicate the bidirectional communication has been established, recall that hello packet contain a neighbor field. तो जब टू वे स्टेट में आएगा तो टू वे स्टेट में क्या होता है, नेबरशिप कंप्लीट हो जाएगा, तो इसमें हमारा क्या बनता है, डेजिग्नेटेड router. क्या डेजिग्नेटेड router, यानी कि DR and backup designated router two way state में बनता है। ओके, टू वे स्टेट में हमारा क्या बनेगा, बैकअप। सपोज मेरे पास, मैं अभी ब्रॉडकास्ट यूज कर रहा हूँ या पॉइंट टू पॉइंट यूज कर रहा हूँ, सपोज मेरे पास क्या आ जाएगा, मल्टीकास्ट network आ जाएगा, ठीक है, मल्टीकास्ट, मल्टीकास्ट network आ जाएगा। मल्टीकास्ट network, मल्टीकास्ट network कैसे होता है, सपोज मेरा ये switch है, इस switch से एक router कनेक्टेड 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 है।
ये मल्टीकास्ट हो गया, इसको बोलते हैं multicast, point to multipass, multicast हो गया। अब देखो एक पॉइंट टू पॉइंट होता है मतलब एक router एक दूसरे से कनेक्टेड है, बट ये क्या है, ये router इससे भी कनेक्टेड है, ये router इससे भी कनेक्टेड है, ये router इससे भी कनेक्टेड है। अब क्या करेगा, इसमें क्या होगा, इन सब router में इलेक्शन होगा, किसका, डीआर बीडीआर का, डीआर और बीडीआर का, बीडीआर का इलेक्शन होगा, ठीक है। तो इसकी डीआर बीडीआर का इलेक्शन क्या होता है, highest loop back IP address, highest क्या, highest loop back IP address, और इसकी प्रायोरिटी होती है, तो by default priority I think hundred होती है समथिंग, ठीक है। तो ये इससे मैच होगा। अब जिसका प्रायोरिटी हंड्रेड है, बाय डिफॉल्ट सबका हंड्रेड ही होगा, तो highest loop back, highest loop back address जो भी होगा, हाईएस्ट लूप बैक एड्रेस जो भी होगा वो क्या बन जाएगा मेरा, ओ सॉरी, बाय डिफॉल्ट इसकी प्रायोरिटी जो होती है वो वन होती है, नॉट हंड्रेड, वन होती है, okay. Highest by default priority on Cisco router, Cisco router की वन होती है। सपोज इसकी जो हाईएस्ट प्रायोरिटी कितनी होगी, वन होगी, इसकी भी वन होगी, इसकी भी क्या होगी, वन होगी, इसकी भी वन होगी। अब सपोज मान लो कि ये है router वन टू थ्री फोर, मैंने क्या किया, लूप बैक कॉन्फ़िगर कर दिया one dot one dot one dot one, इस पे two dot two dot two dot two, इस पे है three dot three dot three dot three, इस पे है four four dot four dot four dot four. अब देखो D R B D R election, D R B D R designated OSPF designated router का इलेक्शन कैसे होता है, इसके एक फार्मूला होते हैं, जो कि फार्मूला क्या है पहले मैं अब बताता हूँ, पहले डी आर बी डी आर उसके बाद से आगे बढ़ते हैं, नहीं तो वैसे समझ में नहीं आएगा, ठीक है। तो पहले हम आते हैं डी आर बी डी आर का इलेक्शन का। ये तो हटने वाला नहीं है शायद, तो यहाँ करते हैं, ठीक है। ये देखो इसका फार्मूला होता है डीआर बीडीआर का इलेक्शन करने के लिए। सपोज मेरे पास router है, ऐसे तीन चार router है, तो इसमें होता है एन का होता है, एन का मतलब होता है नंबर ऑफ router, ठीक है। तो इसका फॉर्मूला होता है क्या, डीआर बीडीआर का इलेक्शन करने के लिए, डीआर का इलेक्शन करने के लिए फॉर्मूला होता है N into N minus one, sorry N minus one one, okay by two, ये फॉर्मूला होता है। सपोज मान लो कि मेरे पास चार क्या है router है, चार router, ये कितना, एक दो तीन चार router है, तो ये क्या हो जाएगा मेरा फोर इंटू एन यानी कि four minus one by two, तो ये हो जाएगा मेरा कितना, चार तो हो गया, ये तीन हो जाएगा, तो तीन चौके बारह हो गया, बारह और by two equal to six. ये जो सिक्स आएगा मेरा, तो it is apparent that six separate adjacency, तो कितना छह आया ना, तो छह बनेगा नेबरशिप, ठीक है, एडजेंसी बनेगा needed for fully match network लिए। इन चार network लिए मेरे पास कितने बनेंगे, छह मेरे पास बनेंगे। Separate adjacency are needed for a fully meshed network, increase the number of router to five. तो मेरे पास छह नेबरशिप बनेंगे, इसका इसके साथ बनेगा, ठीक है, इसका इसके साथ बनेगा, इसका इसके साथ बनेगा, वैसे इसका इसके साथ बनेगा, इसका इसके साथ बनेगा, इसका इसके साथ बनेगा, ऐसे नेबर बनेंगे, छह एजेंसी मेरे पास नेबर बनेंगे। अब देखो ये तो डीआर बीडीआर निकालने का, ठीक है, डेजिग्नेटेड router निकालने का। अब ये अब इसमें देखो हाईएस्ट router डीआर कौन बनेगा इसमें से, जिसका हाईएस्ट लूपबैक आईपी रहेगा वो, अगर लूपबैक आईपी नहीं है किसी पे तो highest physical interface connected, physical interface connected, ठीक है। तो हाईएस्ट कौन सा है, ये है four dot four dot four, तो ये बन जाएगा क्या मेरा डीआर, क्या बन जाएगा डीआर, और उसके बाद से उससे जो कम वाला है ये मेरा बन जाएगा क्या, बैकअप डीआर, ठीक है, बैकअप डीआर बन जाएगा। अब मान लो कि इसके साथ नेबर बनेगा तो इसके साथ भी एक नेबर बनेगा, इसके साथ भी एक नेबर बनेगा, इसके साथ भी बनेगा, कितना बनेगा तीन, तीन ये बना, इसके साथ भी तीन बनेगा, इसके साथ भी तीन बनेगा, इसके साथ तो कितने, तीन चौके बारह, क्या बनेंगे बारह नेबर बनेंगे, ठीक है। और जब डीआर बीडीआर जब बनेगा, जब इस network में डीआर बीडीआर बनेगा तो ये अपना क्या, ये अपना जब हेलो मैसेज भेजेगा ना अपने इसको, तो किस एड्रेस पे भेजेगा, ये भेजेगा दो सौ चौबीस dot zero dot zero dot six. ये जो मल्टीकास्ट एड्रेस है जो मैंने बताया था, मल्टीकास्ट एड्रेस कहाँ पे, देखो ये बताया था, यहाँ पे आओगे नीचे, ये मैंने लिखवाया था देखो ऊपर, ये ये देखो, ये ये क्या था, multicast address all designated router DR और बीडीआर के लिए। ओके, ठीक है। अब जैसे मान लो कि मेरे पास प्रायोरिटी कितनी, बाय डिफॉल्ट प्रायोरिटी वन होती है, बट हम इसको चेंज कर सकते हैं, ठीक है, हम इसको प्रायोरिटी को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अगर हमने इस प्रायोरिटी को जीरो सेट कर दिया, ठीक है, सपोज मान लो कि ये मेरा router है, ये मेरा ऐसे router है, यहाँ पे ऐसे switch कनेक्टेड है, एक और यहाँ पे router है, एक और यहाँ पे router है। मान लो कि इसकी प्रायोरिटी बाय डिफॉल्ट वन होती है, ठीक है, ये याद रखना वन होती है। अगर मैंने इसको जीरो कर दिया, इसको जीरो कर दिया प्रायोरिटी को, तो इसका मतलब क्या है कि ये router क्या डीआर एंड बीडीआर की इलेक्शन में नहीं रहेगा, इलेक्ट नहीं करेगा, क्या इलेक्शन में ये नहीं रहेगा, ये नहीं रहेगा। तो अब क्या करेंगे, ये सिर्फ तीन router है, ये आपस में ही क्या करेंगे, इलेक्शन करेंगे, और जो भी हाईएस्ट प्रायोरिटी होगा, हाईएस्ट प्रायोरिटी, अगर मान लो कि मैंने क्या किया, इसका वन है बाय डिफॉल्ट, इसका वन है और इसका मैंने हाईएस्ट प्रायोरिटी टेन कर दिया, तो ये मेरा बन जाएगा क्या, डीआर। ओके राइट, जीरो है तो क्या करेगा, डीआर बीडीआर इलेक्शन के प्रोसेस में router नहीं रहेगा, ठीक है, उसको हटा देगा। अगर मैंने डीआर बीडीआर की वैल्यू बढ़ा दी तो वो हमारा क्या हो जाए, sorry DR BDR meaning priority की वैल्यू, ठीक है, प्रायोरिटी की वैल्यू बढ़ा दी, किसकी बढ़ा दी मैंने, प्रायोरिटी की वैल्यू इसकी मैंने बढ़ा दी, ठीक है, प्रायोरिटी की वैल्यू ये होती है, प्रायोरिटी की वैल्यू बढ़ा दी, बाय डिफॉल्ट वन होती है, याद रखना। अगर बढ़ा दी तो सपोज मैंने सबका मान लो वन वन है, इसका मैंने टू कर दिया, तो ये मेरा क्या बन जाएगा, डीआर डेजिग्नेटेड। अब देखो जब ये डीआर बन जाएगा तो मल्टीकास्ट एड्रेस में जब डीआर बन गया तो हमारे पास क्या हो जाएगा, हो जाएगा कोई भी अपडेट आएगा ना तो सबसे पहले किसके पास जाएगा, डीआर के पास जाएगा, ठीक है। जैसे कि ये router है, ठीक है, ये ऐसे switch, ये ये क्या है मेरा switch है, ठीक है, ये router है, यहाँ भी router है, यहाँ भी router है, ठीक है। कोई भी इंफॉर्मेशन तो सबसे पहले किसके पास जाएगा, ये मान लो कि मेरा डीआर है, ठीक है, अगर कुछ भी चेंजेस होगा, कुछ भी होगा तो सबसे पहले जाएगा डीआर के पास आएगा, देन डीआर क्या करेगा, इसको ही भेजेगा, इसको ही भेजेगा और इसको भेजेगा।
राइट। अगर मेरे पास डीआर वीडीआर का इलेक्शन नहीं होता तो मल्टीकास्ट अल्टरनेटिव क्या होता है, इसके पास, इसके पास काफी सारे रूट, अगर मान लो इसके पास कुछ चेंजेस होते ना, ये क्या करता है, इसके पास मान लो कुछ चेंज हो गया, ठीक है, कोई नया अपडेट आया तो ये अपडेट इसको ही भेजेगा, इसको ही भेजेगा, इसको ही भेजेगा, ठीक है। फिर इसके पास कुछ चेंज हो गया तो ये अपडेट किसको भेजेगा, इसको भेजेगा, इसको भेजेगा, इसको भेजेगा। तो इसके सारे क्या होगा, काफी सारे हमारा क्या हो जाएगा, सीपीयू यूटिलाइजेशन होगा, मेमोरी यूटिलाइजेशन होगा, ठीक है। तो इसीलिए ये कॉन्सेप्ट आया था डीआर बीडीआर का कि डीआर क्या करेगा, वो हैंड ओवर कर लेगा सारे जो डेटा, जो सारे डेटाबेस है वो अपने पास लेगा, और फिर कुछ भी अगर चेंजेस होगा तो वो क्या करेगा, उसको फिर ये अपडेट करेगा। सिर्फ कौन सा, यही router अपडेट करेगा, राइट। इसके लिए मेरे पास डीआर वीडीआर का कॉन्सेप्ट आया था। ओके, यहाँ तक समझ गए?
Yes sir.
ठीक, अब हम आते हैं, कहाँ थे हम? हाँ, ये हो गया, ठीक है। फिर अब आता है हमारा क्या, एक्सटार्ट। ओके, ये डाउन का समझ गया कि ospf डाउन है। इनिट का मतलब है कि हेलो मैसेज, हेलो मैसेज है वो दोनों तरफ से क्या हो गया, रिसीव हो गया। ओके, टू ए का मतलब होता है हेलो मैसेज रिसीव करके टू ए स्टेट में आ गया। टू ए स्टेट में क्या होता है, डीआर और एंड बीडीआर का इलेक्शंस होता है, ठीक है। डीआर वीडीआर हमारे यहाँ पे बनते हैं, राइट, डीआर वीडीआर बनते हैं और साथ, ठीक है। अब आ जाते हैं एक्सटार्ट। एक्सटार्ट का मतलब होता है कि इंडिकेट दैट द router, ठीक है, जो router are preparing to share the link state information, ठीक है, लिंक स्टेट इंफॉर्मेशन। तो इसके अंदर क्या होता है, मास्टर स्लेव रिलेशनशिप बनता है। क्या, मास्टर, मास्टर और स्लेव, मास्टर स्लेव बनते हैं। सपोज मान लो कि ये एक router है और एक ये router है, ये दोनों एक दूसरे से कनेक्टेड है, तो अपना डेटाबेस, क्या डेटाबेस जो इसके पास होगा, डेटाबेस सबसे पहले कौन भेजेगा, ठीक है, एलएसए जो होता है वो कौन सबसे पहले भेजेगा, तो कौन भेजेगा, मास्टर। जो router मास्टर बनेगा वही भेजेगा सबसे पहले अपना डेटाबेस। ओके।
ठीक है, तो मास्टर इसका वो होता है कि कौन भेजता है, ठीक है। एक्सट्रैक्ट में मास्टर एंड स्लेव का इलेक्शन होता है और यहाँ पे डिसाइड करते हैं कि who will share the database first, right. Then आपका आता है एक्सचेंज, ओके, देन आता है एक्सचेंज। अब एक्सचेंज में क्या होता है कि ये इसने तो डिसाइड कर लिया, तो ये क्या करेगा, अपना डेटाबेस इसको पहले भेजेगा। क्या करेगा, एक्सचेंज करने के लिए, ठीक है, एक्सचेंज करने के लिए, ठीक है। ये इसको भेजा यहाँ पे, ये क्या करेगा, indicate that the router are exchanging database description. Database description को क्या करेगा, वो एक्सचेंज करेगा, ये इसको भेजेगा, ये इसको भेजेगा, ठीक है, एक्सचेंज करेगा। एक्सचेंज का मतलब क्या होता है, अपना डेटाबेस, ये डेटाबेस है, इसने किसको भेजा, इसको भेजा, ये इसके पास भी कुछ इंफॉर्मेशन होगी डेटाबेस की, ठीक है, इसके पास भी डेटाबेस में इंफॉर्मेशन होगी, ठीक है, जैसे कि लिंक से रिलेटेड, इसके पास भी कोई और लिंक कनेक्टेड होगी, उस लिंक से रिलेटेड इंफॉर्मेशन होगी, वो डेटाबेस में इंस्टॉल कर लेगा और इंस्टॉल करने के बाद से वो भेजेगा इसको अपना डेटाबेस। तो यहाँ पे एक्सचेंज कर लेंगे, एक दूसरे को एक्सचेंज कर लेंगे। यही आ गया हम स्टेट पे। उसके बाद से आता है हमारा क्या, लोडिंग। लोडिंग का मतलब क्या होता है, लोडिंग का मतलब होता है, सपोज मान लो <coughs> लोडिंग का मतलब होता है यहाँ पे मान लो इसके पास डेटाबेस है, ठीक है, इसने डेटाबेस इसके पास भी है, मान लो अब मेरे पास इसके पास डेटाबेस की इंफॉर्मेशन क्या है, ए बी सी, ठीक है, ए बी सी इसके पास इंफॉर्मेशन है, इसने अपना इंफॉर्मेशन किसको भेजा, इसके पास भेजा। इसके पास मान लो कोई इंफॉर्मेशन है जैसे कि one two three, one two three information है, तो इसने इसको भेजा, तो ये क्या करेगा, इसके डेटाबेस में से ये ए बी सी की इंफॉर्मेशन कॉपी कर लेगा, कहाँ पे, अपने डेटाबेस में, ये इसके पास कॉपी कर लेगा, क्या यहाँ पे ए बी सी ऐसे इसने कॉपी कर लिया। और ये डेटाबेस जब इसको भेजेगा तो ये बोलेगा यार ए बी सी तो मैं हूँ, मेरे पास है, मेरे पास क्या नहीं है, वन टू थ्री नहीं है, तो ये वन टू थ्री क्या करेगा, ये इसके पास।